हम सभी जानते हैं कि मौर्य साम्राज्य ने एक समय भारतीय उपमहाद्वीप के अधिकांश भूभाग पर अपना शासन स्थापित कर लिया था, परंतु इस महान राजवंश से जुड़े ऐसे कई प्रश्न हैं जिनके विषय में हम अधिक नहीं जानते। इतने विशाल साम्राज्य को स्थापित करने वाले यह मौर्य कौन थे, उनकी उत्पत्ति कैसे हुई और वह कहां से आए थे? प्रस्तुत वीडियो में हम इन सभी प्रश्नों के उत्तर खोजने का प्रयास करेंगे। जब हम इस विषय से संबंधित स्रोतों की बात करते हैं तो हम पाते हैं कि हमारे पास दो प्रकार के स्रोत उपलब्ध हैं, साहित्यिक एवं शिलालेख संबंधी स्रोत। यदि हम साहित्यिक स्रोतों की प्रथम बात करें तो हम पाते हैं कि इनमें भी हमारे पास दो प्रकार के साहित्यिक स्रोत हैं। प्रथम तो हैं विदेशी स्रोत और दूसरे हैं भारतीय स्रोत। जब हम विदेशी स्रोतों की बात करते हैं तो हम मुख्य रूप से उन विदेशी स्रोतों की बात कर रहे हैं जहां सिकंदर के भारत अभियान का वर्णन है। और इन विदेशी स्रोतों में से एक स्रोत ऐसा है जहां मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के संबंध में हमें कुछ जानकारी प्राप्त होती है। इस स्रोत के लेखक का नाम है जस्टिन, जो कि दूसरी सदी का एक रोमन इतिहासकार था। इस स्रोत या इस ग्रंथ में जस्टिन Chandragupta Maurya को सेंड्रोकोटस कहते हैं और वह लिखते हैं कि सिकंदर की मृत्यु के पश्चात भारत ने मानो अपने कंठ से दास्ता का चिन्ह उतारते हुए सिकंदर के सरदारों को मृत्युदंड दे दिया। सेंड्रोकोटस चंद्रगुप्त इस राष्ट्र को स्वतंत्रता दिलाने वाला नेता बनकर उभरा था। उसका जन्म भले ही साधारण परिवार में हुआ था, किंतु उसके प्रबल भाग्य ने उसे राजशाही की ओर प्रेरित किया। जस्टिन ने इस प्रसंग में चंद्रगुप्त को साधारण परिवार से संबंध रखने वाला बताया है। इसके कई सारे अर्थ निकल सकते हैं। प्रथम तो चंद्रगुप्त समाज के उच्च वर्ग से नहीं आते थे। द्वितीय, चंद्रगुप्त का पालन पोषण राज परिवार के वैभव से कोसों दूर हुआ था। और तीसरा, चंद्रगुप्त का पालन पोषण विपन्नता में हुआ। इन तीनों अर्थों में से जस्टिन के प्रसंग में कौन सा अर्थ सटीक बैठता है, उसे जानने के लिए हमें पश्चिमी स्रोतों में आई एक प्रसिद्ध कथा के बारे में जानना होगा। इस कथा के अनुसार चंद्रगुप्त सिकंदर की सैन्य छावनी में जाते हैं और सिकंदर से मिलकर उन्हें नंद साम्राज्य पर आक्रमण करने के लिए प्रेरित करते हैं। चंद्रगुप्त के अनुसार जो नंद राजा है वह निम्न कुल का है, इसीलिए सिकंदर को नंद साम्राज्य पर आक्रमण कर देना चाहिए। तो इस प्रकार का तर्क चंद्रगुप्त सिकंदर को देते हैं। यह कथा हमें पश्चिमी स्रोतों में पढ़ने को मिलती है। अब यहाँ यह प्रश्न उठता है कि यदि Chandragupta Maurya स्वयं निम्न कुल के थे तो वह किस आधार पर सिकंदर को यह कह सकते थे कि उसे नंद साम्राज्य पर आक्रमण कर देना चाहिए, क्योंकि नंद राजा भी निम्न कुल का है।
तो यह निरर्थक जान पड़ता है। अब आइए देखते हैं भारतीय स्रोतों में मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में क्या लिख रखा है। तो जब हम भारतीय स्रोतों की जांच पड़ताल करते हैं तो हम पाते हैं कि इनमें तीन प्रकार के स्रोत हैं। प्रथम तो है पुराण, द्वितीय है बौद्ध स्रोत और तृतीय है जैन स्रोत। जब हम पुराणों की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि मौर्यों की उत्पत्ति के विषय में पुराण खुलकर कुछ नहीं कहते हैं। पुराणों ने स्पष्ट रूप से मौर्यों को नीच कुल का किसी भी स्थान पर नहीं बताया है, परंतु विष्णु पुराण में एक स्थान पर यह कहा गया है कि नंद राजवंश के पश्चात जितने भी राजवंश आए वह शूद्र वर्ण के थे। इस कथन के अनुसार तो हमें यह मान लेना चाहिए कि मौर्य भी शूद्र थे, परंतु विष्णु पुराण का यह कथन विरोधाभासी जान पड़ता है, क्योंकि जैसा कि हम सबको पता है नंद राजवंश के पश्चात आए थे शुंग और उसके पश्चात कण्व आए, और कण्वों के विषय में पुराण स्पष्ट रूप से हमें यह कहते हैं कि कण्व ब्राह्मण थे। इसके साथ साथ हम यह भी देखते हैं कि विष्णु पुराण की ऐसी कई टीकाएं हैं जिसमें मौर्यों को नंद राजवंश से जोड़ा गया है, और इन टीकाओं के अनुसार मौर्य शब्द मूरा से आया है, जो कि चंद्रगुप्त की मां का नाम था, और यह मूरा एक नंद राजा की पत्नी थी। तो इस प्रकार यदि हम विष्णु पुराण की इन टीकाओं की माने तो मौर्य राजवंश का संबंध नंद राजवंश से था, और नंद राजवंश के विषय में विष्णु पुराण स्पष्ट रूप से कहता है कि वह शूद्र थे। इस प्रकार से हम यह कह सकते हैं कि क्योंकि नंद राजवंश और मौर्य राजवंश आपस में संबंधित है तो मौर्य राजवंश भी शूद्र वर्ण का हुआ। परंतु यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि मौर्य राजवंश और नंद राजवंश के बीच का जो यह संबंध है हमें मूल विष्णु पुराण में पढ़ने को नहीं मिलता। यह टीकाकारों की देन है, और यह टीकाकार किस तथ्य के आधार पर यह कह रहे हैं कि Chandragupta Maurya की मां एक नंद रानी थी, यह भी हम नहीं जानते। यद्यपि यह भी सत्य है कि मौर्यों के प्रति पुराण दयालु नहीं है। Markandeya Purana में मौर्यों को असुर बताया गया है और युग पुराण में मौर्यों को दुष्ट एवं अधार्मिक की संज्ञा दी गई है। यदि हम इन टीकाकारों की बात मान लें कि चंद्रगुप्त की मां एक नंद रानी थी, तो ऐसी स्थिति में चाणक्य की कथा निरर्थक सिद्ध हो जाएगी, जिसके अनुसार चाणक्य ने नंदों को उखाड़ फेंकने में चंद्रगुप्त की सहायता की थी, जिसके फलस्वरूप आगे चलकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना हुई।
विभिन्न स्रोतों से यह स्पष्ट है कि चाणक्य ब्राह्मण कुल से आते थे। ऐसी स्थिति में यह स्वाभाविक है कि चाणक्य की आस्था वर्णाश्रम धर्म के लिए होगी, जिसके अनुसार शासन करने का अधिकार क्षत्रियों के पास ही है। ऐसी स्थिति में यह प्रश्न आता है कि चाणक्य जैसा रूढ़िवादी ब्राह्मण निम्न कुल से आने वाले चंद्रगुप्त की सहायता राजा बनने में क्यों करता? आइए स्वयं देखते हैं कि चाणक्य निम्न कुल से आने वाले राजाओं के प्रति क्या सोचते हैं। अर्थशास्त्र की द्वितीय पुस्तक के आठवें अध्याय में चाणक्य से प्रश्न किया जाता है कि क्या निम्न कुल से आने वाला शक्तिशाली राजा श्रेष्ठ है कि उच्च कुल से आने वाला दुर्बल राजा? तो इस प्रश्न पर चाणक्य उत्तर देते हैं, लोग स्वाभाविक रूप से उच्च कुल में जन्मे व्यक्ति के आदेशों का पालन करेंगे, यद्यपि राजा दुर्बल भी हो, क्योंकि समृद्ध लोगों की प्रवृत्ति उच्च कुल वाले राजा का अनुसरण करने की ही होती है। इसके अतिरिक्त लोग निम्न कुल से आने वाले राजा के विरुद्ध षड्यंत्र रचते हैं, भले ही वह कितना भी शक्तिशाली हो। जैसा कि कहा गया है, सद्गुणों के आधिपत्य के कारण मित्रता होती है। परंतु कथा अभी समाप्त नहीं हुई है। एक ग्रंथ है जो कि पांचवी सदी और आठवीं सदी ईस्वी के बीच रचा गया था। यह ग्रंथ है मुद्र राक्षस। मुद्र राक्षस एक नाटक है जो कि चंद्रगुप्त के राजा बनने की कथा पर आधारित है और इसकी रचना विशाख दत्त ने की थी। इस नाटक में विशाख दत्त ने कई स्थान पर चंद्रगुप्त के लिए कुलहीन शब्द का उपयोग किया है, जिसका स्पष्ट अर्थ है बिना किसी कुल वाला। उसने चंद्रगुप्त को वृषल कहकर भी संबोधित किया है, जिसका अर्थ शूद्र का पुत्र होता है। इस नाटक में चंद्रगुप्त के शत्रु उस पर यह कहकर आक्षेप लगाते हैं कि उसके कुल का कोई पता ठिकाना नहीं है, ऐसी स्थिति में वह राजगद्दी के योग्य नहीं है। यह नाटक भी चंद्रगुप्त को नंदों से जोड़ता है। इसके अनुसार चंद्रगुप्त एक नंद राजा के पुत्र थे। इस तथ्य के कारण हम यह कह सकते हैं कि मुद्र राक्षस की कथा का कुछ अंश उन पुराणिक टीकाओं पर आधारित है जिसकी हमने चर्चा की है। परंतु ऐसा नहीं है कि मुद्र राक्षस एवं पुराण में जिस प्रकार के तथ्य आए हैं वह समान है। हम सभी जानते हैं कि पुराणों में नंद राजवंश को शूद्र बताया गया है, परंतु जब हम मुद्र राक्षस पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि यहाँ नंद राजवंश को उच्च कुल का बताया गया है। हम यह तो नहीं जानते कि विशाख दत्त ने किस आधार पर नंदों को उच्च कुल का बताया है, परंतु इतना तो तय है कि इस तथ्य के कारण मुद्र राक्षस अन्य कई स्रोतों के विरोध में चला गया है। मुद्र राक्षस की एक टीका है जो कि 18वीं शताब्दी में लिखी गई थी दुंधीराज नामक व्यक्ति द्वारा। इस टीका में हमें मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में एक नई कथा पढ़ने को मिलती है। इस कथा में दुंधीराज हमें बताते हैं कि Chandragupta Maurya के पिता का नाम है स्वार्थ सिद्धि और वह एक नंद राजा हैं। उनकी एक पत्नी है जिनका नाम है मूरा, जो कि चंद्रगुप्त की मां है। मूरा के लिए दुंधीराज वृषलात्मजा शब्द का प्रयोग करते हैं, जिसका अर्थ होता है शूद्र की पुत्री। दसवीं एवं ग्यारहवीं शताब्दी के कश्मीरी ग्रंथों में भी हमें इस प्रकार की कथा देखने को मिलती है। कथा सरित सागर एवं बृहत कथा मंजरी में भी नंद राजाओं को शूद्र वर्ण से संबंध रखने वाला बताया गया है और पुराणिक टीकाओं एवं मुद्र राक्षस की भांति ही हमें इन कश्मीरी ग्रंथों में बताया गया है कि Chandragupta Maurya नंद राजा के पुत्र थे। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि एक ओर पुराण खुलकर मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में स्पष्ट रूप से कुछ नहीं कह रहे हैं, परंतु हमें पुराण की टीकाओं में मौर्य राजवंश एवं नंद राजवंश के संबंध में बताया गया है। वहीं मुद्राक्षस एवं बृहत कथा मंजरी या कथा सरित सागर में एक नई कथा पढ़ने को मिल रही है, जिसमें नंद राजवंश को तो उच्च कुल का बताया गया है, परंतु इसके साथ साथ हमें यह भी कहा गया है कि Chandragupta Maurya के पिता एक नंद राजा थे। तो इस प्रकार के दो तथ्य जो कि हमें इन ग्रंथों में मिल रहे हैं, वह आपस में मेल नहीं खाते हैं। इस कारण से इन ग्रंथों के आधार पर मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में कुछ कह पाना अत्यंत कठिन है। इसलिए अब हम बौद्ध ग्रंथों की सहायता लेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में यह बौद्ध ग्रंथ क्या कहते हैं। बौद्ध ग्रंथ मौर्य राजवंश के विषय में सूचना देने वाले प्राचीन ग्रंथों में से एक हैं। एक बौद्ध ग्रंथ है जिसका नाम है महापरिनिर्वाण सूत्र। इस ग्रंथ की रचना चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में हुई थी। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में जितने भी ग्रंथों की चर्चा हमने की है, उन सभी ग्रंथों में से महापरिनिर्वाण सूत्र सबसे प्राचीन है। इस ग्रंथ में एक कथा आई है जिसके अनुसार गौतम बुद्ध की मृत्यु के पश्चात कुशीनारा में उनका दाह संस्कार किया जा रहा था। उसी समय पिपलीवन के मौर्यों ने बुद्ध की अस्थियों के एक अंश पर अपना दावा प्रस्तुत करते हुए यह संदेश भिजवाया था।
भगवान बुद्ध क्षत्रिय वर्ण के थे और हम भी क्षत्रिय वर्ण के हैं। इसी कारण हम भी भगवान बुद्ध की अस्थियों का एक अंश प्राप्त करने के योग्य हैं। कुछ विद्वानों का मानना है कि पिपली वन के यह मौर्या वही मौर्य थे जिन्होंने आगे चलकर मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। और नीलकंठ शास्त्री के अनुसार पिपली वन का क्षेत्र वर्तमान समय के नेपाल में स्थित रुमिंदेई एवं गोरखपुर के कसिया नामक स्थान के मध्य में स्थित था। केवल महापरिनिर्वाण सूत्र ही ऐसा बौद्ध ग्रंथ नहीं है जिसमें मौर्यों को क्षत्रिय बताया गया है। एक और बौद्ध ग्रंथ है जो कि पांचवी शताब्दी के आसपास लिखा गया था। यह ग्रंथ है महावंश टीका और इसमें भी मौर्यों को क्षत्रिय बताया गया है और उन्हें शाक्य कुल से जोड़ा गया है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, गौतम बुद्ध शाक्य कुल से आते थे और इस ग्रंथ में एक कथा आई है जिसके अनुसार जब कोसल के महाराज विदुरथ ने शाक्यों का नरसंहार आरंभ किया तो कुछ शाक्य वहां से भागकर एक ऐसे स्थान पर आए जहां मोर बहुत अधिक थे। कुछ समय बाद इन शाक्यों ने अपनी जीविका इन मोरों पर आधारित कर ली और इसी के कारण इन शाक्यों को मौर्यों की उपाधि दे दी गई। चंद्रगुप्त के पिता इसी मौर्य पालन करने वाले कुल के प्रमुख थे। इन मौर्यों का जीवन यापन बहुत सुखद रूप से हो रहा था, परंतु तभी एक शक्तिशाली राजा इन पर आक्रमण कर देता है। इस आक्रमण में चंद्रगुप्त के पिता, जिनका नाम वर्णित बताया गया है, वह मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। अपनी पिता के मृत्यु के समय चंद्रगुप्त अपनी माता के गर्भ में थे और उनकी माता वहां से जान बचाकर पाटलिपुत्र आ पहुंचती हैं और कुछ समय वह भेष बदलकर इस नगर में रहती हैं और चंद्रगुप्त को जन्म देती हैं। एक दसवीं शताब्दी का ग्रंथ है जिसका नाम है महाबोधि वंश। इस ग्रंथ में भी मौर्यों को शाक्यों से जोड़ा गया है। इस ग्रंथ के अनुसार राजाओं के राजवंश में जन्मे राजकुमार चंद्रगुप्त मौर्या नगरे नामक स्थान के निवासी थे, जिसे शाक्य पुत्तों ने बनवाया था। द्विज ब्राह्मण चाणक्य द्वारा समर्थित होकर चंद्रगुप्त पाटलिपुत्र में राजा बने। इस ग्रंथ में हमें बताया गया है कि इस नगर का नाम मौर्या नगर इसलिए रखा गया क्योंकि जिन ईंटों से इस नगर का निर्माण किया गया है उसका रंग और मोरों के कंठ का रंग समान है और जिन लोगों ने इस नगर का निर्माण किया उनका नाम मोरिया था। चंद्रगुप्त एवं मौर्य राजवंश के विषय में एक कथा हमें म्यांमार के बौद्ध ग्रंथों में भी पढ़ने को मिलती है। इस कथा के अनुसार चंद्रगुप्त के पूर्वज वैशाली के प्रसिद्ध लिच्छवी क्षत्रिय थे और ऐसा बताया जाता है कि जब मगध के सम्राट अजातशत्रु ने लिच्छवियों की राजधानी वैशाली को ध्वस्त कर दिया था तो कुछ लिच्छवी बच निकलने में सफल रहे थे और यही लिच्छवी आगे चलकर मौर्यों के पूर्वज बने। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि म्यांमार की बौद्ध परंपरा में मौर्यों को लिच्छवियों से संबंधित बताया गया है। वहीं अन्य बौद्ध स्रोतों में उन्हें शाक्यों से जोड़ा गया है। परंतु इन दोनों प्रकार के स्रोतों में एक बात समान है कि भले ही हम लिच्छवियों की बात करें या शाक्यों की बात करें, दोनों ही क्षत्रिय थे। तो इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि इन बौद्ध ग्रंथों में मौर्यों को क्षत्रिय बताया गया है। इसके साथ साथ दूसरी शताब्दी का एक ग्रंथ है जिसका नाम है दिव्यावदान। इस ग्रंथ में मौर्यों को क्षत्रिय मूर्धाभिषिक्त की उपाधि दी गई है, जिसका अर्थ होता है ऐसा क्षत्रिय जिसका राज तिलक हो गया हो। तो जैसा कि हम देख रहे हैं, लगभग सभी बौद्ध ग्रंथों में मौर्यों को क्षत्रिय बताया गया है। इसके साथ साथ हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि जितने भी ग्रंथों का हमने विश्लेषण अभी तक किया है, उन सभी ग्रंथों में बौद्ध ग्रंथ सबसे प्राचीन है, जिनमें मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में हमें बताया गया है। परंतु ऐसे कई इतिहासकार एवं विद्वान हैं जिन्होंने बौद्ध ग्रंथों में मौर्यों को जिस प्रकार से दर्शाया गया है उस पर प्रश्न खड़े किए हैं। इन विद्वानों एवं इतिहासकारों के अनुसार जब बौद्ध ग्रंथ मौर्यों को लिच्छवी एवं शाक्यों से संबंधित बता रहे हैं तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, मौर्य राजवंश और विशेष रूप से अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार में एक बड़ी भूमिका निभाई थी। ऐसी स्थिति में यदि मौर्य क्षत्रिय न भी होते तब भी बौद्ध ग्रंथों में उन्हें क्षत्रिय ही बताया जाता और यह दिखाने का प्रयास किया जाता कि ऐसे महान राजवंश जो कि उच्च कुल से था उसने बौद्ध ग्रंथ को अपनाया। इसी कारण से इन इतिहासकारों के अनुसार हम देखते हैं कि बौद्ध ग्रंथों में मौर्यों को शाक्य या लिच्छवी कुल से जोड़ा गया है। तो यह तो हो गई बौद्ध ग्रंथों की बात। हमने पुराण एवं बौद्ध ग्रंथ में मौर्य राजवंश के विषय में क्या लिख रखा है यह देख लिया है। अब आइए देखते हैं जैन स्रोतों में मौर्य राजवंश के विषय में क्या बताया गया है। जैन ग्रंथों का यदि हम अवलोकन करते हैं तो हमारे समक्ष दो मत आते हैं।
एक और कल्पसूत्र नामक ग्रंथ में मौर्य पुत्र का वर्णन है, जिसे कश्यप गोत्र का बताया गया है। वहीं दूसरी ओर हेमचंद्र आचार्य द्वारा रचित परिशिष्ट पर्वन एवं उत्तराध्ययन टीका में बताया गया है कि Chandragupta Maurya की मां मोर पालने वाले एक समूह की मुखिया की पुत्री थी। इसके अतिरिक्त चंद्रगुप्त के पिता एवं मौर्यों के वर्ण के विषय में कुछ नहीं बताया गया है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि साहित्यिक स्रोतों में मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में पुराण स्पष्ट रूप से कुछ नहीं कह रहे हैं। वहीं पुराणों की टीकाओं में, मुद्राक्षस में या अन्य कश्मीरी ग्रंथों में मौर्यों को शूद्र बताया गया है। वहीं यदि हम बौद्ध ग्रंथों की बात करें तो इनमें अधिकतर ग्रंथों में मौर्यों को क्षत्रिय बताया गया है। वहीं जैन ग्रंथों में स्पष्ट रूप से मौर्यों के वर्ण के विषय में हमें कुछ भी पढ़ने को नहीं मिलता। तो यह तो हमने साहित्यिक स्रोतों का विश्लेषण कर लिया। अब बारी आती है अभिलेखों की। जूनागढ़ में मिले रुद्रदामन के प्रसिद्ध शिलालेख में चंद्रगुप्त का उल्लेख आता है। इस शिलालेख के अनुसार चंद्रगुप्त के प्रांतीय राज्यपाल का नाम पुष्यगुप्त था, जो वैश्य वर्ण का था। इस आधार पर कुछ विद्वानों का यह मानना है कि पुष्यगुप्त Chandragupta Maurya का दामाद था और क्योंकि पुष्यगुप्त वैश्य वर्ण का था तो Chandragupta Maurya भी वैश्य वर्ण के होंगे। अब हमारे लिए यहाँ यह जानना आवश्यक है कि इतिहासकारों ने Chandragupta Maurya एवं पुष्यगुप्त के बीच में जो यह संबंध हमें बताया है वह मात्र अनुमान पर आधारित है। हमारे पास कोई ऐसा साक्ष्य नहीं है जिसके बल पर हम यह कह सकते हैं कि Chandragupta Maurya एवं पुष्यगुप्त आपस में संबंधित थे। मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में प्रकाश डालने वाला एक और शिलालेख है जो खानदेश क्षेत्र के 40 गांव नामक स्थान में स्थित है। यह शिलालेख 10वीं शताब्दी का है जो एक मंदिर से प्राप्त हुआ था। इसमें एक मौर्य परिवार का उल्लेख है। इस शिलालेख के अनुसार इस मौर्य परिवार की उत्पत्ति सूर्य कुल से हुई, जिसका अर्थ होगा यह मौर्य परिवार क्षत्रिय है। परंतु यहाँ एक समस्या है, हमारे पास ऐसा कोई साक्ष्य उपलब्ध नहीं है जिससे हम प्राचीन भारत के मौर्य राजवंश एवं 10वीं शताब्दी के दक्कन के इस मौर्य परिवार को जोड़ सकें। तो इस प्रकार सभी स्रोतों का विश्लेषण करने के पश्चात हम यह देखते हैं कि मौर्यों को या तो क्षत्रिय बताया गया है या शूद्र।
यदि हम पुराण या पुराण की टीकाओं की बात करें, मुद्र राक्षस या कश्मीरी ग्रंथों की बात करें, तो हम यह पाते हैं कि यह मौर्य काल के कई समय पश्चात लिखी गई थी और इनमें दी गई जानकारी एक दूसरे स्रोत से मेल नहीं खाती। वहीं दूसरी ओर बौद्ध ग्रंथों में मौर्य राजवंश के विषय में जो जानकारी आई है, उस पर इतिहासकारों एवं विद्वानों के जो प्रश्न हैं वह भी तर्कसंगत जान पड़ते हैं। अब मैं आपसे जानना चाहता हूं कि आप मौर्य राजवंश की उत्पत्ति के विषय में क्या सोचते हैं और आपके अनुसार किस स्रोत में मौर्य राजवंश के विषय में जो जानकारी दी गई है वह तर्कसंगत है। यदि आपको यह चैनल अच्छा लगा तो कृपया करके सब्सक्राइब करें।